इन दोर से बड़ी कबर सामने आ रहे हैं जहां छत्रीपुरा इलाके में एक मंदिर पर 10 साल की बच्चे के साथ गुलत हरकत करने का मामला सामने आया है हरकत करने वाला मंदिर में धार्मी काया उजन के चलते उत्राखंट से इंदोराया है रात में जैसे ही मामले की जानकारे स्थानी लोगों के साथ हिंदू संगठन के लोगों को लगी तो वह थाने पहुंचे पुलिस ने रात में ही आरोपी को गिरफतार कर लिया उस पर पॉक्सो एक्ट और धारा 377 सहीद अन्य धाराओं में केज़र्स किया है गटना सिलावट पुरा के महालक्षपी मंदिर की है जहां इलाके में निवारा 10 साल का बच्चा अपनी मां के साथ दर्शन करने पहुंचा था इस दुरान बच्चा मंदिर के बाहर खड़ा था साथू जैसी वैश भुशा में वहां एक व्यक्ति आया और बातों में लगा कर बच्चे को मंदिर के फर्स फ्लोर पर ले गया इसके बाद एक रूम में ले जाकर कमरा बंद कर दिया इसके बाद खुट के कपड़े उतार कर बच्चे को गोद में ठा लिया इस दुरान बच्चा गलत तरीके से चूने के चलते मा के आने की बात करते हुए दर्वाजा खोल कर नीचे भागा और घर जाकर मा को पूरी बात बताई इस्तानी रहवासियों के आकरोश की चलते वो मौके पर पहुँचे और लोगों से बात करताने गए यहां सूश्णा पर हिंदूवादी संगठन के राजेश राठोर और साथी भी पहुँच गए हंगामे के बीच रात में आरोपी के खिलाफ छेडशार और पॉक्सो एक्ट में केस दर्श कर आरोपी को गरिफतार कर लिया गया है